इस देश में राजा वही होता है जो देश का प्रधान मंत्री होता है ये बात दोस्तों मैं नहीं कह रही ये बात कह रही है सैफली खान की आने वाली वेब सिरीज तांडव मैं आपको बता दू कि आखिर आपको ट्रेलर कितना बहा जाएगा अगर आपने ट्रेलर नहीं देखा है तो ट्रेलर देखे और कितना भाया आपको वो भी बताईए पर उससे पहले मेरी रियाक्शन सुन लीजे मेरी जो रियाक्शन थी ट्रेलर को देख करके बहुत ही चौकाने वाले थी पर आखरगार इस सीरीज में क्या होने वाला है ये तो पता नहीं इतना तो बता दिया है वेब सीरीज में कि भारती जो देश है वो राजनेतिक तापर ही चलता है और ये बात गलत नहीं है ये बात तो अब हमारे राजनेतिक बाकी सारे जो पक्ष बेपक्ष है वो साबित कर पर आखिरगार ये बात अलग है बात करते हैं तांडव की और तांडव ये जो वेब सीरीज है उसमें बहुत ही क्लासी आक्टर्स हैं सुनील ग्रोवर है डिंपल कपाडिया है बहुत से ऐसे गिने चुने अक्टर्स और आक्टर्स है जो हमें हमें भाजाने वाले हैं जहां पर अनुप सोनी भी देखेंगे हमें और ऐसे कई सारे जो क्यारेक्टर आर्टिस है और ऐसे आर्टिस थेटर के आर्टिस और ऐसे आर्टिस की जो बहुत ही फाइन आर्टिस है फाइन आक्टर्स है ऐसे आक्टर्स हमें देखने मिलेंगे तांडव इस फिल्म में सेफली ख पर बाकी जो, क्या कह सकते है, जो बाकी जो किरदार निभाने वाले हैं, वो भी सारे के सारे अक्टर्स भहुत ही स्ट्रॉंग इंपक्त लेकर आने वाले हैं। अब हर किसी का क्या रोल है वो तो नहीं समझ में आ रहा बट ये पक्का है कि राज नेतिकता पर बेस्ट ये वेब सीरीज है. अब मैं आपको बता दू कि फाइनली सेफली खान को हम सामने से देख सकते हैं और सेफली खान ने बहुत ही नॉमल सा लुक रखा है जहापर उनकी बियर्ड है और बहुत ही ऐसा कोई अलग प्रकार का रूप नहीं देखने मिल रहा है बाकी सभी अक्टर्स अक्टर्स भी जो में पॉइंट क्या है में पॉइंट यह है कि अली अबास जफर डिरेक्टिड यह वेब सीरीज है और वेब सीरीज इतनी तगडी है कि नाम में ही तांडव लिखा है तो तांडव इस नाम से तो हम सभी जानते है कि आखिरकार क्या होने वाला है यह पता नहीं पर यह वेब के अवतार में सुरूर बताईए हमें we are waiting to hear you मैं हूशुल का चवान और आप देख रहे हैं movies are down